रहस्यों से भारी इस दुनिया में अनगिनत रहस्य हैं। कहीं मंदिर के रहस्य तो कहीं नदी, पहाड़, पानी, गुफा से जुड़े रहस्य है। इन रहस्यमय दुनिया में एक मंदिर का रहस्य को आप मान नहीं पाएंगे। तो चले दोस्तों देखते हैं। सबसे पहले आपका स्वागत है Khurwal World में। आज हम आपको बताने जा रहे हैं वो है हिमाचल का मसरूर मंदिर। इसका निर्माण और नक्काशी आज भी कारीगरों के लिए रहस्य से कम नहीं है। कहा जाता है कि इस मंदिर को बनाने में 100 साल से भी ज्यादा का वक्त लग गया था। मंदिर रहस्यमयी है। आज तक कारीगर इस तरह की कलाकृति को बनाने की कला का पता नहीं लग पाए। मंदिर किसने और किन कारीगरों ने बनाया, इसका आज तक किसी को पुख्ता जानकारी नहीं है। कहा जाता है कि मंदिर के निर्माण में जो नक्काशी इस्तेमाल की गई है वह सातवीं शताब्दी में पल्ल्व किंग नरसिंह वर्मन प्रथम के समय की लगती है। इसका निर्माण दक्षिण भारत के कई मंदिरों के साथ किया गया था। मसरूर का यह विश्वविख्यात मंदिर हिमाचल के कांगड़ा से 32 किलोमीटर दूर है। यहाँ हर साल लाखों पहुंचते हैं। मंदिर के मुख्य गेट से लेकर सभी दीवारों पर दुर्लभ नक्काशी आज भी मौजूद है। यह एक 15 स्थिर और मजबूत का एक समूह था जिसे कारीगरों ने काटकर मंदिर की शक्ल दे दी। इनमें इंडो आर्यन स्टाइल की नक्काशी की गई है। उत्तर भारत में यह इकलौता मंदिर है जिसका निर्माण को काटकर किया गया है। मुख्य मंदिर पर भगवान श्री राम, राम, लक्ष्मण और सीता की छवियां अंकित की गई हैं। साथ ही भगवान शिव की भी एक कलाकृति यहाँ है। यह मंदिर भगवान शिव को ही समर्पित है। मसरूर मंदिर का करीब 2500 फीट की ऊंचाई पर स्थित पहाड़ियों पर बनाया गया है। इन्हें विश्व के में से एक माना जाता है। मंदिर के आगे एक बड़ा तालाब भी है जो इसकी खूबसूरती को चार चांद लगाता है। आर्किटेक्चर मानते हैं कि को कटकर इस तरह का निर्माण करना बेहद मुश्किल होता है। ऐसे में इस मंदिर का निर्माण उस समय के सबसे बेहतरीन कारीगरों से करवाया गया था। आज के जमाने में ऐसा निर्माण संभव नहीं हो सकता। हालांकि बाहरी आक्रमण और 1905 को आए भूकंप के कारण मंदिर ने अपनी सुंदरता भी खोई है, मगर आज यहाँ कुछ एक ही ऐसे हैं जो अपनी खूबसूरती बरकरार रखे हुए हैं। मंदिर के कुछ एक हिस्से स्टेट म्यूजियम शिमला में भी रखे गए हैं। अगर आप इस मंदिर में गए हैं तो आपका क्या ख्याल है, हमारे साथ जरूर शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना।